नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे पांचवें वीडियो लेक्चर में। इसमें पिछले चार लेक्चर में हम लोगों ने इतिहास के सारे सेक्शन कर लिए थे, जिसमें प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक इतिहास था। आधुनिक इतिहास का दो वीडियो आया था क्योंकि वो काफ़ी लंबा वीडियो था, तो इसलिए उसे दो पार्ट में रिकॉर्ड किया गया था। इसमें पांचवें वीडियो में हम लोग भारतीय राजव्यवस्था करेंगे, इंडियन पॉलिटी। तो आप लोग से बस ये अनुरोध है कि आप लोगों ने अगर पिछले के चार वीडियोज़ नहीं देखे हैं हिस्ट्री वाले, तो आप लोग जाइए उसे देख लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि जो भी लोग बीपीएससी या इस तरह की किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें बिहार के बारे में पूछा जाता है, तो उसमें बहुत सारा वो लाभ हो सकेगा उन सभी को। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि हमें भी प्रोत्साहन मिल सके। और सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी अगर कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आप लोगों के पास इसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुँचा पहुँचाया जा सके। तो इसमें भारतीय इतिहास हो चुका है, जैसे आप देख सकते हैं, प्राचीन भारत का इतिहास हो गया, मध्यकालीन भारत का इतिहास हो गया, आधुनिक भारत का इतिहास हो गया। अब शुरू अब शुरू करते हैं भारतीय राजव्यवस्था। तो आइए बस बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं भारतीय राजव्यवस्था। तो तब तक आप लोग इसे शेयर कर लीजिए, इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी इस पर नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आप लोग के पास पहुंच जाए। और इसे और इस वीडियो को ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं, ज़्यादा इसे बस बार बार रिवाइज़ कर देखते रहिए, बार बार रिवीजन करते रहिए, ताकि आप लोग बस याद हो जाए। बस सुनते रहिएगा तो याद हो जाएगा और देखते रहिएगा तो भी याद हो जाएगा। तो ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, बस इसे देखते रहिए बार बार रिवाइज़ करने के लिए। दो तीन बार देखिएगा तो आपको बहुत आसानी से यह वीडियो रिवाइज हो जाएगा। तो आइए अब हम लोग शुरू करते हैं अपना आज का लेसन, या पांचवा लेक्चर है। और पिछले के चार लेक्चर अगर नहीं देखे तो मैं कोई बात नहीं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा playlist का, आप लोग जाइए वहाँ से चेक कर लीजिए लिंक से। तो आइए हम लोग पहला प्रश्न शुरू करते हैं। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया था क्योंकि, तो इसका आंसर है ए, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय लिया गया था क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। भारतीय संविधान में शामिल है तो इसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह सूचियां हैं। भारतीय संविधान में शामिल है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बारह बाईस भाग और बारह सूचियां। भारतीय संविधान में कितने हैं अनुच्छेद? तो चार सौ से अधिक आर्टिकल या अनुच्छेद हैं। भारतीय संविधान में है चार सौ से अधिक आर्टिकल्स। तो मिलान करें, यहाँ देखिए संघ सूची, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, पहला का हो जाएगा ए, दूसरा का हो जाएगा सी और तीसरा का हो जाएगा बी। पहला संघ सूची में है संतानवे प्रविष्टियाँ, राज्य सूची में है छियासठ प्रविष्टियाँ और समवर्ती सूची में सैंतालीस प्रविष्टियाँ। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। फिर से देखिए, संघ सूची में संतानवे प्रविष्टियाँ, राज्य सूची में छियासठ प्रविष्टियाँ और समवर्ती सूची में सैंतालीस प्रविष्टियाँ। ये देखिए वर्तमान का दिया हुआ है, आप लोग इसे देख सकते हैं। निम्न शब्दों पर विचार कीजिए, तो इसमें सही शब्दों को विचारानुसार क्रम क्रम दीजिए। तो इसमें क्रम देना है तो पहला हो जाएगा सार्वभौमिक, समाजवादी, फिर हो जाएगा धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सी ए डी बी, सार्वभौमिक, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो यह जोड़ा गया था चौवालीसवें सॉरी बयालीसवें संविधान संशोधन। भारतीय संविधान में प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन में जोड़ा गया था? तो यह बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए किस कैसा बहुमत चाहिए? तो यह चाहिए साधारण बहुमत। एक नया राज्य बनाने के लिए संविधान संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो साधारण बहुमत चाहिए। उस मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को नहीं। तो यह हो जाएगा ए, एक और तीन प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को नहीं। तो कौन कौन सा है? भाषा एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और अल्पसंख्यकों का अधिकार। उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को तो प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को नहीं। तो कौन कौन सा? ए हो जाएगा एक और तीन, भाषण एवं अभिव्यक्ति का अधिकार और अल्पसंख्यकों का अधिकार। नौ प्रश्न, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था अनुसार निम्न भवनों के निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा का फहराना खाली स्थान के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का सब क्लॉज ए। बिल्कुल सही। उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा को फहराना खाली स्थान के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। तो यह संविधान का अनुच्छेद उन्नीस का clause one sub clause A. भारतीय संविधान में संशोधन करने करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? तो यह जोड़ा गया था एक अप्रैल 2010। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? तो एक अप्रैल 2010 को जोड़ा गया था। निम्न में से कौन सा एक मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? तो मौलिक अधिकार इसका आंसर स्टार दिया हुआ है और इस प्रकार के विकल्प का आंसर ए और सी दोनों सही होगा। इसका आप बॉक्स में पढ़ सकते हैं इसका डिस्क्रिप्शन। तो ए में क्या सूचना का अधिकार बिल्कुल सही, शिक्षा का अधिकार यही बिल्कुल सही है, तो यह दोनों आंसर हो जाएगा। इसलिए इसका उत्तर में स्टार मार्क किया हुआ है क्योंकि एक से ज़्यादा इसका विकल्प सही है। भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देश सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा सूचीबद्ध है? तो इसमें हो जाएगा एक और दो, बी ऑप्शन एक और दो। समान कार्य के समान वेतन बिल्कुल सही, समान नागरिक संहिता यह भी बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा सूचीबद्ध है? तो समान कार्य के लिए समान वेतन बिल्कुल सही और समान नागरिक संहिता यह भी बिल्कुल सही, तो इसका विकल्प हो जाएगा बी एक और दो। भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो यह जोड़ा गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारत संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन में जोड़ा गया? तो यह बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं तो सीधी अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा। भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं सीधी अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा। यदि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति का पद पर कौन होता है? तो यह होता है भारत का मुख्य न्यायाधीश। यदि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होता है? तो यह भारत का मुख्य न्यायाधीश होते हैं।
श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? तो इनका क्रम है बारहवां। श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? तो यह बारहवां क्रम इनका है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? तो यह क्रिया है जब राष्ट्रपति अपने सहमति दे देते हैं। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? तो यह क्रिया है जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देते हैं। श्री मोहम्मद अंसार हामिद अंसारी ने भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रम है, तो इनका क्रम है बारहवां। श्री मोहम्मद हामिद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रम है कौन सा? तो बारहवां क्रम है। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के प्रधान कौन होता है? तो इनका प्रधान प्रधानमंत्री होता है। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? तो प्रधानमंत्री इनका प्रधान होता है। भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रहता है? तो यह है अटॉर्नी जनरल। भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? तो यह अटॉर्नी जनरल है। एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी एक सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है कौन? तो महान्यायवादी। एक गैर सदस्य के रूप में संसद के कार्य की सद, किसी कार्य किसी एक सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है कौन? तो महान्यायवादी। एक एमपी की सीट की रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार खाली स्थान की अवधि के लिए अनुपस्थित रहा हो। तो यह दो माह तक लगातार अगर अनुपस्थित रहने पर वह रिक्त हो जाएगा उनका स्थान। एक एमपी का सीट रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार खाली स्थान की अवधि के लिए अनुपस्थित रहा हो तो कौन? दो माह तक। राज्यसभा में होती है तो इनमें होती है बारह सदस्य जिनमें बारह दो सौ पचास सदस्य जिन्हें बारह राष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही। राज्यसभा में होती है दो सौ पचास सदस्य जिनमें से बारह सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न, हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल, इनका कार्यकाल समाप्त होने का विषय नहीं है। हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल समाप्त होने का विषय नहीं है। किसी सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है राज्यसभा का। किस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता तो राज्यसभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा का प्रधान अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका प्रधान अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होते हैं। राष्ट्रसभा का प्रधान अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए कौन सा कथन सही नहीं है। धन संपत्ति के मामले में राज्यसभा शक्तिहीन है, बिल्कुल सही। धन विधेयक की शुरुआत राज्यसभा में होती है, यह गलत है। लोकसभा द्वारा पारित किए जाने के बाद राज्यसभा को चौबीस चौदह दिन के भीतर विधेयक को पारित करना होता है, बिल्कुल सही। राज्यसभा किसी धन विधेयक को पारित कर सकती है अथवा कतिपय सिफारिशों के साथ उसे लोकसभा को लौटा सकती है, बिल्कुल सही। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो बी ऑप्शन सही नहीं है। धन विधेयक की शुरुआत राज्यसभा में होती है, यह गलत है। धन विधेयक की शुरुआत लोकसभा में होती है।
धन विधेयक पेश किया जाता है कहाँ में? केवल लोकसभा में। देखिए आ गया, धन विधेयक पेश किया जाता है कहाँ? केवल लोकसभा में। लेखानुदान बना है तो यह बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु। लेखानुदान बना है तो बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है किसे करती है? लोकसभा के स्पीकर को। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है किसे? लोकसभा के स्पीकर को। निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक सही नहीं है? तो सर्वोच्च न्यायालय का गठन उन्नीस सौ पचास में हुआ था, यह बिल्कुल सही है। सर्वोच्च न्यायालय देश के उच्चतम अदालत है जिसमें अपील की जाती है, यह बिल्कुल सही है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़ अन्य किसी भी उच्च न्यायालय अदालतों की सुनवाई कर सकती है, यह गलत है। वह कोर्ट मार्शल की भी सुनवाई कर सकती है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल के साथ अन्य किसी भी उच्च न्यायालय अदालतों की सुनवाई कर सकती है, यह बिल्कुल सही है। तो इसका विकल्प हो जाएगा सी, सी ऑप्शन गलत है। राज्य सरकार के कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो इनका प्रमुख राज्यपाल है। राज्य सरकार के कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो राज्यपाल है इनका संवैधानिक प्रमुख। एक उच्च न्यायालय का एक न्यायाधीश अपने त्यागपत्र संबोधित करता है किसे? तो राष्ट्रपति को। एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने त्यागपत्र संबोधित करते किसे? राष्ट्रपति को। भारत में चलित न्यायालय मोबाइल कोर्ट इसका मानस पुत्र है तो doctor A P J Abdul Kalam का। भारत में चलित न्यायालय या मोबाइल कोर्ट इसका मानस पुत्र है किसका? तो doctor A P J Abdul Kalam का। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? तो यह अनुच्छेद तीन सौ बावन है। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। ये देखिए पूरा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इस आपातकाल के बारे में, आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। ये देखिए, केंद्र सरकार और राज्य की व्यवस्थापकों के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र की सीमा इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष की गई थी कब? तो इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में। केंद्र और राज्य की व्यवस्थापिकाओं के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र सीमा इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई तो इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में। आम चुनाव में मतदान की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा। आम चुनाव में मतदान की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान की आठवीं आठवीं सूची में मान्य सरकारी भाषाओं की संख्या है कितनी? तो अट्ठारह। भारतीय संविधान की आठवीं सूची में मान्य सरकारी भाषाओं की संख्या है कितनी? अट्ठारह। अब यह बढ़ गई है, अब यह बाईस हो गई है, क्योंकि यह दो हज़ार आठ का पूछा हुआ प्रश्न था तो उसमें डाटा पुराना था, अब यह बाईस हो गया है। सी डी पी एवं एवं N S N E S के पुनर्गठन के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में एन डी एस द्वारा स्थापित समिति का नाम बताइए जिसमें ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया गया था। तो यह था बलवंत राय मेहता समिति। सी डी पी एवं एन ई एस के पुनर्गठन के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में एन डी एस द्वारा स्थापित समिति का नाम बताइए जिसमें ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया गया है। तो यह बलवंत राय मेहता समिति।
निम्नलिखित विशेषताओं में से केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सा सही नहीं है? तो यह बड़े देशों के लिए आदर्श या सही नहीं है, बा-, बाकी त्वरित निर्णय यह बिल्कुल सही, लचीलापन सही है, कानून की एकरूपता यह भी सही है। निम्नलिखित विशेषताओं में केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सा सही नहीं है? तो बड़े देशों के लिए आदर्श या सही नहीं है। विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो इनका सिफारिश बलवंत राय मेहता ने की थी। विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो बलवंत राय मेहता ने की थी। अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश की थी? या इन्होंने की थी पंचायती राज की द्विस्तरीय सरकार की। अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित में से सिफारिश की थी तो पंचायती राज की द्विस्तरीय सरकार की। आइए तैंतालीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है तो यह है प्रशासनिक प्राधिकरण। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है क्या है? प्रशासनिक प्राधिकरण है। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल है एक तो प्रशासनिक प्राधिकारी है। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनाई पंचायत समिति है क्या? प्रशासनिक प्राधिकारी। पैंतालीस नंबर प्रश्न, चौदह अगस्त उन्नीस सौ चौदह अगस्त दो हज़ार सात सॉरी चौदह अगस्त दो हज़ार सात को संसद द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत के उपरांत अब अनुसूचित जाति की सूची में जातियों की संख्या कितनी है? तो यह है बारह सौ छः, बारह सौ छः, बी ऑप्शन बारह सौ छः। चौदह अगस्त दो हज़ार सात को संसद द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत अब अनुसूचित जाति की सूचियों में जातियों की संख्या कितनी है? तो बारह सौ छः है। निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य नहीं है? तो यह है जर्मनी, बाकी फ्रांस, ग्रेट ब्रिटेन और चीन है। निम्नलिखित में कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य नहीं है? तो जर्मनी सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य नहीं है। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है किससे? तो मानवाधिकार के संरक्षण से। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है मानवाधिकार के संरक्षण से। चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है? तो यह है न्यू चाइना न्यूज एजेंसी। चीन की समाचार एजेंसी का नाम क्या है? तो न्यू चाइना न्यूज एजेंसी नाम है। किस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? तो यह कहा जाता है फ्रांस, फ्रांस के देश की रिपोर्ट को। किस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? तो फ्रांस के देश को कहा जाता है। भारत प्रथम, भारत के प्रथम विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सतासी में कहाँ हुई थी? तो यह हुई थी बेंगलुरु में। भारत में प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सतासी में कहाँ की गई थी? तो यह बेंगलुरु में की गई थी। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई थी? तो यह उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। भारतीय संविधान को सं-, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था कब? तो यह छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है कब मनाया जाता है? तो यह छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है कब? छब्बीस नवंबर को। भारतीय संविधान को अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा। भारतीय संविधान को अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा। भारतीय संविधान के प्रस्ताव, प्रस्तावना में के सिलसिले में निम्नलिखित में कौन सा क्रम सही है? तो इसका डी ऑप्शन हो जाएगा सार्वभौमिक सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र।
निम्नलिखित संविधान की प्रस्तावना में, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में कौन सा क्रम सही है? तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सार्वभौमिक सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा, एक सार्वभौम समाजवाद धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में। फिर से देख लेते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया था? तो इस एक सार्वभौम समाजवाद धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र। सत्तावनवां प्रश्न, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है हम भारत के लोक शब्द से। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है भारत के लोक शब्द से। भारतीय प्रजातंत्र, प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। उनसठ नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? तो यह है प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक। भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? तो प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध है तो संबंध है दल बदल विरोधी कानून से। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध है दल बदल विरोधी कानून से। भूमि सुधार खाली स्थान, खाली स्थान के विषयों का के अंतर्गत है तो यह है राज्य सूची के विषय के अंतर्गत। भूमि सुधार खाली स्थान के विषयों के अंतर्गत है तो राज्य सूची के विषय के अंतर्गत है। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है तो भारतीय बैंक में धन जमा करके। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है भारतीय बैंक में जमा जन जमा करके। बाकी भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है जन्म द्वारा, देशीकरण द्वारा, किसी भूभाग में सम्मिलित द्वारा, सम्मिलन द्वारा और रजिस्ट्री संबंधी द्वारा। आइए अगला प्रश्न, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित पारित हुआ? तो यह पारित किया गया था ग्यारह दिसंबर 2019 को। नागरिकता संशोधन कानून पर कब पारित किया गया था? तो ग्यारह दिसंबर 2019 को पारित किया गया था। विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है? तो इसका मतलब है किसी सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र। विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है? तो सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र है। पैंसठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो यह शक्ति दी गई सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को। निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को। आइए छियासठ नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्राप्त प्रदान किया गया है? तो यह अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक प्रदान किया गया है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेम की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो यह है अनुच्छेद उन्नीस।
सॉरी, प्रेस की स्वतंत्रता, सॉरी सॉरी। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? यह अनुच्छेद उन्नीस है। निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? तो यह संपत्ति का अधिकार। निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? तो संपत्ति का अधिकार मूलभूत नहीं है, बाकी संवैधानिक अधिकार का अधिकार है, शक्तिपूर्ण एकत्र होने का अधिकार है, देश भर में आज़ादी के साथ आने जाने का अधिकार है। निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो यह है अधिकार प्रेषता। निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो यह है अधिकार प्रेषता। एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श वर्णित है तो यह है राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श वर्णित है राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। भारत में निम्नलिखित में से किसे के अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो यह की गई राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत यह की गई है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकार से भिन्न है? तो यह भिन्न है। नीति निर्देशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार प्रवर्तनीय है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार प्रवर्तनीय है। तिहत्तर नंबर प्रश्न, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है तो यह बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा निर्धारित किया गया है। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। बयालीसवें संविधान संशोधन में दस आचार आदर्शों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह मौलिक कर्तव्य के नाम से जाना जाता है। बयालीसवें संविधान संशोधन में दस आचार आदर्शों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह मौलिक कर्तव्य के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से भारत के मौलिक कर्तव्य कौन से हैं? तो यह है हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से भारत में कौन सा मौलिक कर्तव्य है? तो बी ऑप्शन, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना। छिहत्तर नंबर प्रश्न, राष्ट्रपति संसद का हिस्सा होता है, संसद में बैठता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत का राष्ट्रपति संसद का हिस्सा होता है, वह संसद में बैठता नहीं है। सतहत्तर नंबर प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो इनका चुनाव किया जाता है एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली द्वारा एवं अनुपातिक मत प्रणाली द्वारा। ऑप्शन बी और सी दोनों हो जाएगा, इसलिए इसमें सी दिया हुआ है ऑप्शन। अनुच्छेद तिरपन क्लॉज तीन में इसका प्रावधान किया गया, आप लोग चाहे तो जाके पढ़ सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली द्वारा और अनुपातिक मत प्रणाली द्वारा। अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद होता है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है कहाँ? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय को। अगर भारत के राष्ट्रपति का चुनाव में कोई विवाद होता है तो उस विवाद को सौंपा जाता है, सौंपा जा सकता है कहाँ? भारत के सर्वोच्च न्यायालय को। भारत के राष्ट्रपति को उस पद से हटाया जा सकता है संसद द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को उस पद से हटाया जा सकता है किसके द्वारा? संसद के द्वारा।
भारत की कार्यपालिका अध्यक्ष एग्जीक्यूटिव हेड कौन है? तो यह है राष्ट्रपति। भारत की कार्यपालिका अध्यक्ष एग्जीक्यूटिव हेड कौन है? तो यह राष्ट्रपति हैं। केंद्र सरकार में उच्चतम न्यायालय सेवा अधिकारी कौन है? तो यह है मंत्रिमंडलीय सचिव। केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन है? तो मंत्रिमंडलीय सचिव है। भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया गया है? तो यह निहित किया गया है भारत के राष्ट्रपति में। भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया गया है? तो भारत के राष्ट्रपति में निहित किया गया है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है ऊपर वर्णित सभी कारणों के आधार पर, मतलब ए बी सी तीनों के आधार पर, हथि हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर और युद्ध के आधार पर। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की कर सकती है हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर और युद्ध के आधार पर। प्राय किसी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो यह लागू किया जा सकता है गवर्नर के सलाह पर। प्राय किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो यह गवर्नर की सलाह पर लागू किया जा सकता है। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति के अधिकार, भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है तो राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार नहीं देता है, बाकी प्रधानमंत्री की नियुक्ति का अधिकार देता है, रक्षा बल के सर्वोच्च कमांडर होने का अधिकार देता है और देश के किसी भाग में आपातकालीन स्थिति लागू करने का अधिकार देता है। तो भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है तो राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार नहीं देता है। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, बाकी क्षमादान कर सकता है, आपातकाल की घोषणा करे और अध्यादेश जारी कर सकते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे तो बिहार से। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे कहाँ से? बिहार से। कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें असत्य कथन देखना है। तो राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, बिल्कुल सही। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है, बिल्कुल सही। उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत के राष्ट्रपति करता है, यह बिल्कुल गलत है। भारत का प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, यह बिल्कुल सही। तो ऑप्शन सी हो जाएगा गलत। फिर से देखते हैं कौन सा कथन असत्य है। तो राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए, यह बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति होते हैं, यह बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत के राष्ट्रपति करता है, यह गलत है। भारत का प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, यह बिल्कुल सही है। राज्यसभा के सभापति कौन थे? तो यह थे उपराष्ट्रपति। राज्यसभा के सभापति कौन है? तो यह उपराष्ट्रपति हैं। भारत का प्रधानमंत्री मुख्य मुख्य है तो यह केंद्र सरकार का। भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है तो यह केंद्र सरकार का है। संघीय मंत्रिपरिषद में मंत्री उत्तरदायी होते हैं केवल लोकसभा के प्रति। संघीय मंत्रिपरिषद में मंत्री उत्तरदायी होते हैं केवल लोकसभा के प्रति। संविधान उत्तरदायी होता है तो संविधान राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति, अध्यक्ष स्पीकर के प्रति या संसद के प्रति।
सॉरी, क्वेश्चन गलत पढ़ दिए। बारहवें नंबर प्रश्न है, मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होता है तो राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति, अध्यक्ष स्पीकर के प्रति और संसद के प्रति। तो मंत्रिपरिषद लगभग सबके प्रति उत्तरदायी होता है, इसलिए इसमें स्टार मार्क दिया हुआ है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका खाली स्थान के अधीन रहकर कार्य करती है तो यह विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका खाली स्थान के अधीन रहकर कार्य करती है तो यह विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है। सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन या वक्तव्य सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो यह लोकसभा के प्रति जवाबदेह होता है। भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो यह लोकसभा के प्रति जवाबदेह होता है। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द की का एक बार ही प्रयोग हुआ है हुआ है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार ही प्रयोग हुआ हुआ है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो यह अटॉर्नी जनरल परामर्श देते हैं। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो यह अटॉर्नी जनरल परामर्श देते हैं। भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो यह नियुक्त किया जाता है भारत के राष्ट्रपति द्वारा। भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो यह देता है एडवोकेट जनरल। कानूनी विषयों पर राज्यसभा को कौन परामर्श देता है? राज्य सरकार को, तो यह attorney general, sorry attorney advocate general, advocate general, पता नहीं आज क्या हो गया। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो यह एडवोकेट जनरल परामर्श देते हैं। आज़ादी के बाद भारत भारत भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष हुआ था? तो यह हुआ है उन्नीस सौ छप्पन में। आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष हुआ है? तो यह उन्नीस सौ छप्पन में किया गया है। सौ नंबर प्रश्न था। आइए एक से एक नंबर प्रश्न देखते हैं। लोकसभा के नेता कौन है? तो यह है प्रधानमंत्री। लोकसभा के नेता कौन है? तो प्रधानमंत्री है। लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचन होने के लिए किसी व्यक्ति को न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो यह पच्चीस वर्ष है। लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा है पच्चीस वर्ष। लोकसभा के सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम से कम होना चाहिए? तो वह पच्चीस वर्ष है। लोकसभा के सदस्य चुने जाने के लिए किसी व्यक्ति को किस आयु के लिए कम से कम नहीं होना चाहिए? तो पच्चीस वर्ष। लोकसभा के सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम से आयु से कम सॉरी सॉरी लोकसभा के सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम का नहीं होना चाहिए? तो पच्चीस वर्ष से कम उसे नहीं होना चाहिए। संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? तो यह है पच्चीस वर्ष। संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? तो पच्चीस वर्ष है।
लोकसभा चुनाव का प्रत्याशी अपनी जनमत अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त ना हो सके। उपयुक्त में से कहीं नहीं, तो यह होता है एक बटा छः भाग, मतलब कुल मतदान का एक बटा छः भाग अगर उसे प्राप्त नहीं हुआ तो वह अपनी जमानत खो देता है। लोकसभा चुनाव में कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त ना हो सके तो उस इसका इसका विकल्प हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। या बॉक्स है, इसमें पढ़ सकते हैं डिस्क्रिप्शन में कि क्या इसमें लिखा हुआ है। लोकसभा में राज्यवार <clears throat> सीटों का आवंटन सन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधारित है। न्याय निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो यह रहेगा बीस सौ छब्बीस तक। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन सन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो यह दो हज़ार छब्बीस तक यथावत रहेगा। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है तो यह उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो यह है हिमाचल प्रदेश। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में किस राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो यह हिमाचल प्रदेश है। एक सौ नौ नंबर प्रश्न, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? तो यह है भारत के राष्ट्रपति के पास। लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? तो भारत के राष्ट्रपति के पास है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों को आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो यह अनुच्छेद तीन सौ तीस है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया है? तो अनुच्छेद तीन सौ तीस में किया गया है। लोकसभा के कार्यकाल पूरे होने के पहले भंग किया जा सकता है प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। लोकसभा का कार्यकाल पूर्ण होने से पहले भंग किया जा सकता है तो प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। एक सौ बारह नंबर प्रश्न, लोकसभा को उसे कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है तो राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। लोकसभा को उसे कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है तो राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो यह है वर्ष में दो बार। लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो वर्ष में दो बार। कौन से राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो यह है उत्तर प्रदेश। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो यह उत्तर प्रदेश है। जहाँ तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन सा राज्य दूसरे तथा तीसरे दर्जे पर है? तो यह है बिहार तथा महाराष्ट्र। जहाँ तक लोकसभा में प्रतिनिधि का प्रश्न है, कौन सा राज्य दूसरे तथा तीसरे दर्जे पर है? तो यह है बिहार तथा महाराष्ट्र। लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो यह हुआ था उन्नीस सौ बावन में। लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व निम्नांकित में से किस आधार पर दिया गया है? तो यह दिया गया है उनकी जनसंख्या के अनुपात के स्थान पर। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व निम्नलिखित में से किस आधार पर दिया जाता है? तो यह दिया जाता है उनकी जनसंख्या के अनुपात के स्थान पर। राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं छः वर्ष के लिए। राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं छः वर्ष के लिए।
राज्यसभा के अस्थायी सदस्य होते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता। राज्यसभा को अस्थायी सदन कहा जाता है क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता। राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो उपयुक्त में से किसी के पास, पास नहीं, क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता। राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किससे प्राप्त है? तो यह उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता। राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? तो यह है बारह व्यक्ति। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? तो बारह व्यक्ति को मनोनीत किया जाता है। राज्यसभा के चेयरमैन हैं तो भारत के उपराष्ट्रपति। राज्यसभा के चेयरमैन कौन? भारत के उपराष्ट्रपति। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा। लोकसभा के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं तो हैं इनमें से कोई नहीं। लोकसभा के वर्तमान उपाध्यक्ष इनमें से कोई नहीं। यह करंट अफेयर का प्रश्न है जो उन्नीस सौ निन्यानवे में पूछा गया था, तो आप लोग इसे देखकर विचलित ना हो। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, एक सौ पच्चीस नंबर। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकाधिक अंतराल होना चाहिए कितना? तो छः माह का। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकाधिक अंतराल होना चाहिए कितने का? छः माह का। राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या होता है? तो इसका आंसर स्टार दिया हुआ है, तो आप लोग इसका आंसर डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। ये डिस्क्रिप्शन है, आप लोग वीडियो पॉज करके इसका आंसर पढ़ सकते हैं। आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है नीति या कार्यान्वयन से। भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली किससे संबंधित है? तो यह नीति या कार्यान्वयन से कार्यान्वयन से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनियम बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? तो यह है अधीनस्थ विधान पर समिति। अधीनस्थ विधान विधान पर समिति। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनियम बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? तो यह है अधीनस्थ विधिन अधीनस्थ विधान पर समिति। अधीनस्थ विधान पर समिति। आम आदमी पार्टी है क्या? उपयुक्त में से कोई नहीं। यह दो हज़ार उन्नीस का करंट अफेयर का प्रश्न है, तो इसका आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं क्या दिया हुआ है। इसमें देख सकते हैं कि कोई पार्टी राज्य पार्टी या या राष्ट्रीय पार्टी कैसे बनाया जा सकता है, उसका पूरा विवरण यहाँ पे दिया हुआ है। आप वीडियो पॉज करके इसमें देख सकते हैं। संसद के दो सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है तो किस लिए होता है? तो ऑप्शन इसमें है डी, केवल चार। एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन आयोजित की जाती है तो आंसर डी है केवल चार। एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने जिससे पर दोनों सदनों में मतभेद हो। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो है संविधान। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो संविधान सर्वोच्च है। एक सौ बत्तीस नंबर प्रश्न, दिल्ली है तो एक केंद्र शासित प्रदेश। दिल्ली है केंद्र शासित प्रदेश। यह एक सौ उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे का प्रश्न है, ये काफ़ी पुराना प्रश्न है।
आइए अगला प्रश्न, सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया था कब? तो पैंतीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया था कब? तो पैंतीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। बिहार को काटकर एक पृथक वनांचल राज्य का बनाने का बनाना संभव है, इनमें से कोई नहीं। तो यह भी उन्नीस सौ निन्यानवे का एक प्रश्न था जो कि करंट अफेयर से बहुत ज़्यादा रिलेटेड था। बिहार को काटकर एक पृथक वनांचल राज्य बनाना संभव है, इनमें से कोई नहीं। इसका आप डिस्क्रिप्शन में विवरण पढ़ सकते हैं। संविधान समीक्षा आयोग जिसे फरवरी 2000 में गठित किया गया था कि अध्यक्ष थे कौन? तो M N Venkatachaliah, M N Venkatachaliah. संविधान समीक्षा आयोग जिन जिसे फरवरी 2000 में गठित किया गया था कि अध्यक्ष कौन थे? M N Venkatachaliah. Bharat के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी भारतीय संविधान के द्वारा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी भारतीय संविधान के द्वारा। आइए एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्वीकृति स्वीकृत क्षमता या सैंक्शन स्ट्रेंथ क्या है? तो इसका आंसर स्टार दिया हुआ है क्योंकि यह भी करंट अफेयर का प्रश्न है। उस समय जितना भी सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश होंगे उनके बारे में यह पूछा गया था। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो यह करता है राष्ट्रपति। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं उनकी नियुक्ति। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किसी के पास है? तो यह है संसद के पास। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो संसद के पास है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति का उम्र क्या है? तो यह पैंसठ वर्ष। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति का उम्र क्या है? तो यह पैंसठ वर्ष उनकी उम्र है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद से त्यागपत्र किसको लिख कर दे सकते हैं? तो यह दे सकते हैं राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पत्र से त्यागपत्र किसको लिख कर दे सकते हैं? तो राष्ट्रपति को दे सकते हैं। न्यायिक पूर्वावलोकन का अर्थ है, अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। न्यायिक पूर्वावलोकन का अर्थ है कि सर्वोच्च न्यायालय किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। भारत की न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? तो यह आधारित है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से कि इसका विवरण में देखिए क्या लिखा है। भारत की न्यायिक प्रणाली संविधान, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया और परंपरा पर आधारित है। तो इसका आंसर ए, सी और डी हो जाएगा, तो इसीलिए इसका ऑप्शन ई दिया हुआ है। भारत का न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? तो इस संविधान, परंपरा, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया पर आधारित है, ए, सी और डी। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो इनका संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल है। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो राज्यपाल है। आइए एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न देखते हैं। किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है किसके द्वारा? तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में संलिप्त सम्मिलित है कौन? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन चार, राज्यपाल राज्य की विधानसभा एवं विधान परिषद जहां इसका अस्तित्व है।
भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है कौन? तो राज्यपाल, विधानसभा एवं विधान परिषद, जहां इसका अस्तित्व है। उत्तर प्रदेश की राज्यपाल ने विधानसभा के सत्र के आयोजन के लिए इसके अध्यक्ष को निर्देश दिया। ऐसे करने में वे उन अधिकारों का उपयोग कर रहे हैं जो उनके पद में निहित है। तो अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर का क्लॉज दो द्वारा। उत्तर प्रदेश के राज्य विधानसभा के सत्र के आयोजन के लिए इसके अध्यक्ष को निर्देश निर्देश दिया। ऐसे करने में उन अधिकारों का उपयोग कर रहे हैं जो उनके पद में निहित है, अनुच्छेद पचहत्तर के क्लॉज दो के द्वारा। भारत के राज्य विधायकों स्टेट लेजिस्लेटिव का उच्च सदन कौन सा है? तो यह है विधान पालिका परिषद। भारत के राज्य विधायकों स्टेट लेजिस्लेचर का उच्च सदन कौन सा है? तो विधान पालिका परिषद। राज्य विधान राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? तो यह नहीं चुने जाते उद्योगपति की श्रेणी द्वारा। बाकी स्थानीय निकाय या पंचायतों के सदस्य शिक्षक स्नातक द्वारा चुने जाते हैं। राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते? तो उद्योगपति द्वारा या नहीं चुने जाते। ये देखिए विवरण में लिया हुआ है कि कौन सा श्रेणी को कितने विधायकों को चुन सकता है, तो आप लोग इसे आराम से पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। किसी राज्य में विधान परिषद का संचार संरचना अथवा विघटन किया जा सकता है तो केंद्र सरकार द्वारा। किसी राज्य में विधान परिषद की संरचना अथवा विघटन किया जा सकता है केंद्र सरकार के द्वारा। निम्नलिखित में से कहाँ विधान परिषद है? तो यह उन्नीस सौ पंचानवे का प्रश्न है, या काफ़ी पुराना प्रश्न है, तो इसमें केवल बिहार दिया हुआ है। ऑप्शन सी अभी छः राज्यों में, वर्तमान में छः राज्यों में है। इसमें देखिए लिखा हुआ है बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में विधान परिषद वर्तमान में मौजूद है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? तो यह अनुच्छेद 170 है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? तो अनुच्छेद 170। यदि किसी राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष स्पीकर पद त्यागना चाहे तो उसे अपना त्यागपत्र देना चाहिए किसे? उपाध्यक्ष को। यदि किसी राज्य का विधानसभा का अध्यक्ष स्पीकर पद त्यागना चाहे तो उसे अपना पत्र त्यागपत्र देना चाहिए किसे? उपाध्यक्ष को। किस उच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया कि एक बार एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैर कानूनी है? तो यह इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने। किस उच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया है कि एक ही बार तीन एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैर कानूनी है? तो यह इलाहाबाद उच्च न्यायालय। निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से कौन से एक अधिक कौन एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? तो यह सी और डी गुवाहाटी और मुंबई दोनों। निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में कौन एक से अधिक राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? तो यह गुवाहाटी और मुंबई दोनों में है।
एक सौ छप्पन नंबर प्रश्न, बाबरी मस्जिद या राम जन्मभूमि के विवाद जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय लखनऊ न्यायाधीश न्यायपीठ के समक्ष है का प्रकार है? स्वत्वाधिकार मुकदमा। स्वत्वाधिकार मुकदमा मतलब टिल्ट सूट। बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का विवाद जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय लखनऊ न्यायपीठ के समक्ष है का प्रकार है स्वतत्वाधिकार मुकदमा या टिल्ट सूट या title suit, sorry title suit. Bharat में भारत के सर्वोच्च भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना संबंधित है? तो यह अनुच्छेद 324। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय न्याय भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? तो अनुच्छेद 324। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संसदीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानून का कानून पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो यह है तेरह। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संसदीय संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानून पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो अनुच्छेद तेरह। आइए एक सौ उनसठवां नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो यह है शिक्षा। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो शिक्षा विषय समवर्ती सूची में है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन का प्रावधान किया गया है? तो यह है अनुच्छेद दो सौ अस्सी। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत किया गया है। भारत में संघीय वित्त आयोग संबंध रखता है तो यह संबंध रखता है राज्य एवं केंद्र के बीच वित्त से। भारत में संघीय वित्त आयोग संबंध रखता है तो राज्य एवं केंद्र के बीच वित्त से। योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो यह की गई थी पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को। योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को इसका स्थापना किया गया था। उस राजनीतिक दल का नाम बताइए जो मिली जुली केंद्रीय सरकार का हिस्सा नहीं है लेकिन जिसका सदस्य तेरहवीं लोकसभा के स्पीकर चुना गया था, तो यह थे तेलुगु देशम पार्टी। उस राजनीतिक दल का नाम बताइए जो मिली जुली केंद्रीय सरकार का हिस्सा नहीं है लेकिन जिसका सदस्य तेरहवीं लोकसभा का स्पीकर चुना गया था, तो तेलुगु देशम पार्टी का स्पीकर था। भारत के भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो यह चुनाव आयोग को प्राप्त है। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो चुनाव आयोग को है। भारत के राजनीतिक दलों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो है जन इसमें कौन सा कथन सही है यह देखना है। तो जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन राजनीतिक दलों के पंजीकरण का प्रावधान करता है, बिल्कुल सही। राजनीतिक दलों का पंजीकरण निर्वाचन आयोग करता है, बिल्कुल सही। राष्ट्रीय स्तर का राजनीतिक दल वह है जिसे चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त है, यह बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ निन्यानवे में आम चुनाव में निर्वाचन आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त छह राष्ट्रीय और चार राज्य स्तरीय दल थे, यह बिल्कुल सही है।
आइए फिर से इसी को देखते हैं। भारत के राजनीतिक दलों के संबंध में निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। तो जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे राजनीतिक दलों के पंजीकरण का प्रावधान करता है, यह बिल्कुल सही है। राजनीतिक दलों के पंजीकरण निर्वाचन आयोग करता है, यह बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय स्तर का राजनीतिक दल वह है जिसे चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त है, यह बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ निन्यानवे में आम चुनाव में निर्वाचन आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त छह राष्ट्रीय और अड़तालीस राज्य स्तरीय दल थे, यह बिल्कुल सही है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक सौ छियासठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किस वर्ष सरकारी आयोग जिसे केंद्र राज्य संबंधों में में परिवर्तन की संस्तुति के अधिकार दिया गया था ने अपनी प्रतिवेदन जमा किया था कब? तो उन्नीस सौ सतासी में। निम्न में से किस वर्ष सरकारी आयोग जिसे केंद्र राज्य संबंधों में परिवर्तन की संस्तुति का अधिकार दिया गया था ने अपना प्रतिवेदन जमा किया कब? तो उन्नीस सौ सतासी में। पंचायत के चुनाव करने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो यह दिया जाता है राज्य सरकार द्वारा। पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है। पंचायती राज्य विषय है राज्य की सूची पर। पंचायती राज विषय है राज्य की सूची पर। पंचायती राज संस्थाओं को उन्नीस उनतीस कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो यह दी गई है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी। पंचायती राज संस्थाओं को उन्नीस कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी के तहत दी गई है। निम्नलिखित में से क्या संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं है? तो नहीं है ग्रामीण खेल, बाकी पुस्तकालय, ईंधन और चारा है, तकनीकी प्रशिक्षण भी है। निम्नलिखित में से क्या संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? तो यह ग्रामीण खेल शामिल नहीं है। निम्नलिखित में से किस निर्णय, किसका निर्णय पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ था? तो यह था ग्राम पंचायत का। निम्नलिखित में से किसका निर्णय पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ था? तो ग्राम पंचायत का हुआ था। भारतीय संविधान निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा अनुच्छेद राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायत को संगठित करने का निर्देश देता है? तो यह अनुच्छेद चालीस। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य की सरकारों को ग्रामीण पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो अनुच्छेद चालीस है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकारों को निर्देश देता है? तो यह अनुच्छेद चालीस है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकार को निर्देश देता है? तो अनुच्छेद चालीस। सरकार की पंचायती राज प्रणाली का प्रमुख विशेषता क्या है? तो यह इनमें से सभी, ऑप्शन ए बी सी तीनों हो जाएगा। इसमें सरकार की तीन श्रेणियां होती है, बिल्कुल सही। इनका लक्ष्य गाँव को सामाजिक एवं आर्थिक न्याय प्रदान करना है, बिल्कुल सही है। जिला परिषद में इनका सदस्य के रूप में कोई सांसद होता है, यह बिल्कुल सही है। सरकार की पंचायती राज प्रणाली का प्रमुख विशेषता क्या है? तो इनमें सरकार की तीन श्रेणियां होती है, यह बिल्कुल सही है। इसका लक्ष्य गाँवों को सामाजिक एवं आर्थिक न्याय प्रदान करना है, यह बिल्कुल सही है। जिला परिषद में इनके सदस्य के रूप में कुछ संसद होते हैं, यह बिल्कुल सही है।
पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली के में आते हैं तो पं, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत समिति एवं जिला परिषद। पंचायती राज के तीन स्तरीय प्रणाली में आते हैं ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत समिति एवं जिला परिषद। पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण। पंचायती राज के प्रधान लक्ष्य क्या है? तो ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण। सफलतापूर्वक कार्य हेतु पंचायती राज को पूरा सहयोग की जरूरत पड़ती है स्थानीय जनता की। सफलतापूर्वक कार्य हेतु पंचायती राज को पूरे सहयोग की जरूरत पड़ती है स्थानीय जनता की। भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है किसका? तो यह सभी लोगों का, शक्तियों के विकेंद्रीकरण का, लोगों की हिस्सेदारी का और सामुदायिक विकास का। भारत में पंचायती राज प्रणाली प्रतिनिधित्व करता है शक्तियों के विकेंद्रीकरण का, लोक लोगों के हिस्सेदारी का और सामूहिक विकास का। एक सौ उनासी नंबर प्रश्न, पंचायती राज्यों को खाली स्थान के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया है तो यह भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा। पंचायती राज को खाली स्थान के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया है तो भारत संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा। जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? तो बलवंत राय मेहता थे। जिस समिति की सिफारिश पर पंचायत भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई है उसका अध्यक्ष कौन था? तो बलवंत राय मेहता। भारत में पंच पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष थे तो यह थे बलवंत राय मेहता। भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो बलवंत राय मेहता थे। एक सौ बिरासी नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो यह स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना यह वैशिष्ट्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो सी ऑप्शन, स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना। बाकी स्वायत्तता लाना, लोक सहभागिता लाना, स्थानीय समुदायों को सशक्त बनाना, यह सभी उनके वैशिष्ट्य हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और खाली स्थान में प्रारंभ हुआ था तो यह थे आंध्र प्रदेश। भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और खाली स्थान में प्रारंभ हुआ था तो आंध्र प्रदेश में हुआ था। पंचायती राज प्रणाली प्रवर्तनीय प्रवर्तित किया गया है राजस्थान में। पंचायती राज सर्वप्रथम प्रवर्तित किया गया है तो राजस्थान में। निम्नलिखित में से किस कमेटी आयोग ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी? तो यह थी अशोक मेहता कमेटी। निम्नलिखित में से किस कमेटी आयोग ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की थी? तो अशोक मेहता कमेटी ने। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है? तो यह सामाजिक अनुशंसा का रखरखाव उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। बाकी सार्वजनिक स्वास्थ्य आता है, स्वच्छता आता है और जन उपयोगी सेवा भी आता है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है? तो सार्वजनिक अनुशासन का रखरखाव इनके कार्य क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। पंचायती राज प्रणाली किस सूची में आती है? तो यह आती है राज्य सूची में। पंचायती राज प्रणाली किस सूची में आती है? तो यह राज्य सूची में आती है।
किस राज्य या किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के पचास परसेंट आरक्षण को वैध कर दिया है? तो यह है ऑप्शन डी एक दो तीन चार चारों, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश एवं मध्य प्रदेश। किस राज्य या किन राज्यों ने पंचायती राज संस्था में स्त्रियों के पचास परसेंट आरक्षण को वैध कर दिया? तो यह बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश एवं हिमाचल प्रदेश चारों हैं। आइए एक सौ नवासी नंबर प्रश्न देखते हैं। किन राज्य सरकारों ने दो हज़ार दस तक स्थानीय निकायों में महिलाओं का आरक्षण पचास पचास प्रतिशत तक कर दिया है? तो यह है बी ऑप्शन बिहार, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। किस राज्य सरकारों ने दो हज़ार दस तक स्थानीय निकायों में महिलाओं का आरक्षण पचास प्रतिशत तक कर दिया है? तो यह बिहार है, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संशोधन संविधान संशोधन बिल से हुई है? तो यह हुई है चौहत्तरवें संविधान संशोधन बिल से। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन से की गई? तो यह चौसठवें संविधान संशोधन बिल के द्वारा की गई है। किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्रस्तुत किया गया है? तो यह है तिहत्तरवां संशोधन। किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्रस्तुत किया गया है? तो तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन संबंधित है किससे? तो पंचायती राज प्रणाली से। संविधान का तिहत्तरवां संशोधन संबंधित है किससे? पंचायती राज प्रणाली से। भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? तो यह है न्यायिक पूर्वालोक पुनर्वलोकन मतलब जुडिशियल रिव्यू। भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता? न्यायिक पुनर्निरीक्षण यानी जुडिशियल रिव्यू। बाकी भूमि सुधारों का क्रियान्वयन आता है, निर्धनता निवारण कार्यक्रमों का क्रियान्वयन आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है तो या तो लोकसभा में या राज्यसभा में। भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है या तो लोकसभा में या राज्यसभा में। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन अमेंडमेंट एक्ट विधेयक लाया गया था कब? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। भारतीय संविधान के लिए प्रधान संशोधन अमेंडमेंट एक्ट विधेयक लाया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लागू लागू संविधान कहा कहा गया है? तो यह है लघु संविधान या क्या है कहा गया बयालीसवां संविधान संशोधन को। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन को। एक सौ संतानवे नंबर प्रश्न, पिछड़ी जाति आयोग का प्रथम सभापति कौन थे? तो यह थे काका साहेब कालेलकर। पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम महासभापति कौन थे? तो काका साहेब कालेलकर। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो यह है राज्य के राज्यपाल द्वारा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किया जाता है। एक सौ निन्यानवे प्रश्न, भारत में मतदान के लिए प्रयोग किए जाने वाले मशीन वीवीपैट का संस्करण क्या है? तो यह एम थ्री। भारत में मतदान के लिए प्रयोग किए जाने वाले मशीन वीवीपैट का संस्करण क्या है? तो एम थ्री है।
आइए दो सौ नौ प्रश्न, भारत में वरीयता क्रम में निम्नलिखित में से कौन पहले आता है? तो यह पहले इसका आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आप लोग देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका कौन सा हो जाएगा वरीयता क्रम। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, दो हज़ार एक दो सौ एक नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है मुकदमों तथा कार्यवाही से। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ किससे संबंधित? मुकदमों तथा कार्यवाही से संबंधित है। तो यहाँ पे सामान्य भारतीय राजव्यवस्था खत्म होता है, अब आ जाएगा सामान्य भूगोल। अगला अगले पार्ट में सामान्य भूगोल आ जाएगा। तो इस पार्ट में हमने पूरे दो सौ एक प्रश्न भारतीय राजव्यवस्था के जितने सारे प्रश्न अब तक बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए थे तो वो कर लिए हैं। इसमें दो सौ एक प्रश्न थे। तो आप लोग, मैं आप लोगों से बस यही गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार रिवाइज़ करें, ताकि एक ही प्रश्न पॉलिटी का अगर इस तर, इस पर रिपीटेड प्रश्न अगर पूछा जाता है बिहार लोक सेवा में, जो उसका आदत है जो तो जो हर बार कम से कम दस प्रश्न डेढ़ सौ में ऐसा रहता है जो रिपीटेड होता है। तो अगर पॉलिटी का कोई प्रश्न इसमें रिपीटेड है तो यह आप लोग से नहीं छूटे। तो इसीलिए आप लोग से यह गुजारिश है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें ताकि रिवीजन अच्छे से हो सके, और इस वीडियो को उन लोगों तक शेयर कीजिए जो बीपीएससी या बिहार किसी के किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उन तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी अगला वीडियो डाला जाए तो आप तक इसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। अगला वीडियो आएगा पॉलिटी का जो कि छठा पार्ट रहेगा, सॉरी Geography का जो कि छठा पार्ट रहेगा। ये पांचवा पार्ट था जो पॉलिटी था। पिछले चार पार्ट में हिस्ट्री हम लोगों ने समाप्त कर चुका है, जिसमें हिस्ट्री के तीनों पार्ट थे, प्राचीन, मध्यकालीन एवं मॉडर्न आधुनिक। तो आप लोगों ने अगर पिछले के चार वीडियो नहीं देखे तो आप लोग जाइए देख लीजिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा playlist का, तो आप लोग उस पर क्लिक करके डायरेक्ट लिंक तक पहुंच सकते हैं। और मैंने करंट अफेयर के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो अगर आप लोगों ने करंट अफेयर के भी सीरीज़ नहीं देखे हैं और करंट अफेयर का वीडियो देख, देखना चाहते हैं तो आप लोग जाइए लिंक पर क्लिक कीजिए, वहाँ से आप लोग करंट अफेयर के सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो बस आप लोग से फिर से यही अनुरोध रहेगा कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आप लोग तक इसका लिंक आसानी से पहुंच जा सके और आप लोग को पढ़ने में भी सहूलियत हो। चलिए अब इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद इस वीडियो तक यहाँ तक बने रहने के लिए धन्यवाद।